असलाम उलेकुम दोस्तों मैं हूँ शारिप खान अभी मैं आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूँ जिसके अंदर वसीम रिज्वी उर्फ ग्यानेंद्र सिंग त्यागी जो इसलाम धर्म को छोड़कर हिंदू धर्म में जा चुके हैं अपना धर्म परिवर्तन करने के बा प्रूंगा इससे पहले मैं आपको एक छोटी वीडियो क्लिप दिखा दिता हूं यह वीडियो क्लिप देखिए मेरे साइड में आप उसके बाद मैं आपको एक बात बताऊंगा मुसलमान कम्यूनिटी में यह कहा जाता है कि लड़कियों को परदा करना चाहिए तो मुसलम भाद और आप Safe को लेकर करके राकी सावन्थ और यह जो इसके साथ में मुस्लिम लड़की है यह कमेंड क्या करते थे आज के दोर में इनका ताजा वीडियो देखिए राखी सावंद का ये वीडियो देखिए इनके हालात देखिए उसके बाद वसीम रिजवी की वीडियो आपको दिखाऊंगा जिसमें उसने वीडियो बना करके एक मेस्जिज दिया है राखी सावंद के लिए तो पहले ये वीडियो देखिए आप इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिल रहा होगा कि इस वीडियो के अंदर पूरी तरह से हिजाब के अंदर है राखी सावंद तो जो लोग पेले इसलाम को और बुरके को और हिजाब को लगतार टार्गेट किया करते थे उन लोगों के मुँपे ये तमाचा है और माशालला राखी सावंद के लिए हमारी दौ है कि अल्ला ताला इसको और जादा दीनदार बनाए और इसलाम में इसकी खूब तरह कि और ऐसको जन्नत का हुदार बनाए जन्नत का अखदार तो इन्शालला यह बनी गई इस दिल से इन्हों ने इसलाम कभूल किया है तो अब मैं आपको वसीम रिज्वी की वेडियो दि लेते हैं उसके बाद डॉक्टर जाकिनायस साब की वीडियो देखेंगे मैं राखी सावंजी को उनके निकाह की और मुसल्मान होने की बढ़ाई देता हूँ मैंने हमेशा लव जिहाग का अपोस किया है लेकिन पहली बार मैं एक नौजवान लव जिहादी को मुबारक बात दे रहा हूं कि उसने राखी सावंज को मुसल्मान बना लिया जब मैं आईशा फिल्म की शूटिंग करने जा रहा था तो मेरी राखी सावंजी से बात हुई थी आईशा के किर्दार के सिल्सिले पे वो तैयार भी थी लेकिन किनी और बातों की वज़ा से वो डील टै नहीं हो पाई अब राखी सावंजी मुसल्मान बन चुकी है उनको चाहिए कि अपना नाम आईशा के उपर रखे क्योंकि आईशा नाम मुसल्मानों में एक फिमस नाम है मखबूल नाम है जालतर मुसल्मान की औरते अपने नाम के आगे आईशा लगाती है बेन ने सवाल किया है कि क्या एक मुसल्मान हिंदू औरत से शादी कर सकता है और किया तो क्या ये जायद है के नहीं बेन में आपसे सवाल पूछना चाता हूँ अगर एक गाड़ी है और एक गाड़ी का पईया ट्रैक्टर का है ट्रक का है और दूसरा बाइसिकल का है तो क्या गाड़ी सही तरीके से चल सकेंगी नई बिल्कुल ने इसलिए कुरान में अला टाला फर्माते है सुरा बखरा में सुरा नमबर दो आयत नमबर दोसो एकीस में लिखा गया है कि आप मुश्रिका मतलब गैर मुस्लिम आउरत से जो शादी मत करो जो शिर्क कर रही है जब तक वो इमान ना लाए क्योंके एक मुमिन एक मुस्लिम आउरत एक मुश्रिक आउरत से गैर मुस्लिम आउरत से जो शिर्क करती है उससे बहुत बेतर है चाये वो मुस्लिम आउरत जाडू वाली हो बस्फूरत हो लेकिन बनिस्बत एक मुश्रिका से जो आउरत शिर्क करती है उससे अच्छी है उसी तरीके से आउर बले वो जाडू वारा है, वो मुश्रिक कितना भी हैंसम हो, कोई भी हो, अमिता बच्चन हो, लेकिन अगर वो मुसल्मान है, बले जाडू वाला है, बस्तुरत है, वो मुश्रिक से भेतर है, और वो कैसा शोर है, जो जानता है, मुसल्मान अगर जानता है, कि वो शिर करके द डांग नी इंग्लिश में कहतें better half तो अगर मेरा better half जहन्णम में जाएंगा तो किस सरीकिते में जी पाँगा इसी लिए मैं भी चाहूंगा कि मेरी बेटा राव जन्नत में जाए इसलिए वो लड़की को मुसल्मान बनना जरूरी है ताकि इस दुन्या में और आखरत में भी वो सफलता पाए जैसे मैं फरमाएं कुरान मजीन ने लिखा है कि अगर वो मुश्रिक मुस्लिम बन जाती है अगर नौन मुसलिम एक्सेप्स इसलाम तो जायद है लेकिन इसलाम के लिए एक्सेप करना चाहिए सिर्फ नाम के लिए ने इसलाम उसे अच्छा लगता है नाम के लिए एक्सेप करशिर करने लगी तो फिर मामला बहुत गंबीर है लेकिन सही तोर पे इसलाम पसंद करती है उसके टीचिंग्स को उसके एकामात को खुरान के बारे में जितना भी उसे पता है ये जरूरे का सब चीज जानने के जरूरे है पसंदाती है करें तो बेश्चक वो उससे शादी कर सकता है तो अगर नॉन मुस्लिम लढ़की इसलाम एकसेप्ट करती है तो तो इसलाम के अहला से भी दुनिया यह वैसे और हिंदुस्तानी हला से भी बिलकुल जाहिस है असलाम अलेकूम मेरा नाम सोना लेह मैं मुस्लिम दाम मेरे सीका करना चाहते हूं मुझे आप सब के सामने कलमा पढ़ाओ झा के खलाब बात कर रहे हैं टेरि otherwise हैं doश ऄतना इस्लाम कबूल कर रहे लोग 9-11 के बाद अमेरिका में सर्फ नौ महीने में अल्हमदलिल्ला इसलाम प्रोब ठीक उतनादी कने खबूल कि यह उस्लाम का बहुँ कहा है जितना इसलाम के खिलाफ मीडिया काम कर रही गैर मुस्मिन काम कर रही उतना तेजी से इसलाम फैल रहा है आप कितने मुसल्मान को मारेंगे आप हजारों मुसल्मान को इंडिया में मारेंगे हजारों लोग नए मुसल्मान बनेंगे इंशाला बेहन मैं पूछना चाता हूं कि आप मानते हैं खुदा में आप खुदा में मानते हैं भेन आप मानते हैं कि महम्म्मद صmom आखरी पेखंबर है आप पे किसी ने भी जबरदस्ती की इसलाम कबूल करने के लिए याम अपने दिल से कर रहे मैं पढ़ूँगा अर्भी में अब दोराये मैं गवाई देती हूँ कि अल्ला के इलावा कोई माबूद कोई माबूद नहीं है और मुहम्मद अल्यवसलम उसके आखरी पेगंबर है माशाला आप मुसल्मान हो चुकिए आपके लिए भी दुआ करता हूँ कि अल्ला आपके पुबूल करे आपके जिहाद को ये जो खातून ये जो सिस्टर कर रही वो जिहाद कर रही है जिहाद जिद्व जहद हक के लिए इसे कहते हैं जिहाद असल जिहाद तो ये है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन पर रोल का बटन सेलेक कर लेना इसलाम को मिटाने की कोशिश करेगी इसलाम उतना ही बढ़ता चला जाएगा हाल ही के दिनों में आपने देखा है जब से लोगों ने इसलाम को टारगेट बनाना शुरू किया है तब से लेकर आज तक बहुत तेजी से लोग कनवर्ड हो रहे हैं इसलाम धर्म की तरफ जा रहे हैं क्योंकि जितना लोग यह target करते हैं उतने ही जो secular दिमाग के लोग हैं उसको पढ़ने की उसको जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर इसलाम में ऐसा क्या है जो लोग उसकी इतनी बुराईया करते हैं जैसे ही वो उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं उनको सही रास्ता मिल जाता है वो जान लेते हैं कि वाकिए इसलाम ही सही है और वो कन्वर्ट होकर मुसल्मान हो जाते हैं या अगर कुछ मुसल्मान नई भी होते हैं तो सही रास्ते पर इनसानियत वाले रास्ते पर चलने लगते हैं तो उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी इंशालला फिर मिलूँगा इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ तब तक दुआओं में याद रखना खुदा हाफिज जाहिन जे भारत